बागेश्वर में आज पुलिस अधीक्षक के आदेश के अनुसार FSSO Mahesh चंद के निर्देशन में जिला फायर सर्विस के कर्मचारियों ने कोविड केयर सेंटर और ट्रॉमा सेंटर में डेमोन्स्ट्रेशन का आयोजन किया, जिसमें मौजूद सभी स्टाफ को आग बुझाने के तरीकों के बारे में बताया गया। साथ ही फायर उपकरणों की जानकारी दी गई। इसके साथ ही नकली आग लगाकर फायर एक्सटिंग्विशर और मिनी हाई प्रेशर से पंपिंग कर कूलिंग मेथड से आग बुझाने का डेमो दिखाया गया। बागेश्वर जिले के कपकोट में आज सीएम धामी दौरा करने वाले थे, लेकिन आखिरी समय में कोहरे के कारण वो क्षेत्र में नहीं आ पाए। लेकिन उन्होंने मोबाइल फोन से कार्यकर्ताओं को संबोधित कर सुरेश गड़िया को जिताने के लिए जी जान लगाने की बात कही। इस दौरान उन्होंने कहा कि चुनाव के बाद भाजपा की इस बार की सरकार पूर्ण बहुमत से 70 के 70 सीट जीतकर नया इतिहास लिखेगी। वहीं इस मौके पर कांग्रेस के अनुसूचित जाति प्रकोष्ठ के प्रदेश उपाध्यक्ष और कई कार्यकर्ताओं ने भाजपा की सदस्यता भी ली।
एक युवा होने के नाते अपना जो बिचला दानपुर का अंतिम छोर उधर गोगिना कीमू का क्षेत्र है, तो वहाँ तक भी मैं पहुँचा हूँ और कल वहाँ पूरी बर्फबारी थी, लेकिन उसके बावजूद भी जिस तरह से हमारी मातृशक्ति, युवा शक्ति, हमारे बुजुर्ग वहाँ पर इंतज़ार कर रहे थे, तो बड़ा ताजुब लग रहा था। एक तरफ से बर्फ़ पड़ी ऊपर से और नीचे वो लोग इंतज़ार कर रहे थे, तो इतना उत्साह लोगों के अंदर है कि उनको लगता है कि हमारे बीच का, हमारे अपना बिना माँ बाप का बच्चा जो है हमारा भारतीय जनता पार्टी का प्रत्याशी बन के हमारे बीच में आया है। तो सब लोगों ने हमको एक तरीके से, मुझे जो मातृशक्ति है उनमें अपनी माँ और जो बुजुर्ग थे अपने पिता जैसा एकदम आभास हुआ। तो बहुत लोगों में जो है उत्साह है भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में, भारी मतदान होगा।
बागेश्वर जिले के गरुड़ बैराज झील में नौकायन के जरिए युवाओं ने आने वाले विधानसभा चुनाव में मतदान करने का संदेश दिया। बता दें कि सहायक नोडल अधिकारी कैलाश प्रकाश चंदोला और आलोक पांडे के नेतृत्व में स्वीप की टीम ने वोट करेगा बागेश्वर थीम को लेकर युवाओं के जरिए मतदान जागरूकता अभियान चलाया, जिसमें स्वीप की टीम ने मतदाताओं को टी शर्ट, छल्ले और बेड समेत कई तरह का सामान बांटते हुए मतदान करने के लिए जागरूक किया है।
लोकतंत्र के कौतिक का न्यूत आप सभी को है। सभी जनपद के मतदाताओं से अपील है कि आप 14 फरवरी 2022 को मतदान अवश्य करें। किसी भी समस्या के लिए आप टोल फ्री नंबर 1950 पे कॉल कर सकते हैं। हमारी टीम, जो हमारी स्वीप की टीम है, वो जनपद के विभिन्न जगह पे जाकर के सभी मतदाताओं को लगातार जागरूक कर रही है। कई नवाचारों के माध्यम से हम मतदाताओं को जागरूक कर रहे हैं। आज हमने यहाँ बैजनाथ झील पर भी एक सेल्फी पॉइंट लगाया है। इसके अतिरिक्त हमने मेन बाजार बागेश्वर में, हमारे काफली गैर में, कौसानी में और हमारे कपकोट में भी सेल्फी पॉइंट्स लगाए हैं।
स्वीप ने जो है मतदाताओं को जागरूक करने के लिए जनपद में विविध प्रकार के कार्यक्रम चलाए हुए हैं और इसी क्रम में आज जो हमारी ऑडियो वीडियो वैन थी वो गरुड़ का भ्रमण कर रही है। साथ ही बैजनाथ झील में एक सुंदर कार्यक्रम आज पूरे जनपद के मतदाताओं को सेंसिटाइज करने के लिए आयोजित किया गया है। तो इस क्रम में मेरा समस्त जनपदवासियों से ये निवेदन है कि वो हर संभव प्रयास करें और 14 फरवरी 2022 को मतदाताओं को अपने बूथ तक पहुंचने के लिए प्रोत्साहित करने का प्रयास करें।
बागेश्वर जिले के तुनेड़ा बसेत मोटर मार्ग में डामरीकरण नहीं होने से ग्रामीणों को मोटर मार्केट से आवाजाही करने में काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। इसके साथ ही वहां लगातार दुर्घटना होने की आशंका भी बनी रहती है। वहीं सड़क कटान के मलबे से किसानों की उपजाऊ जमीन भी बर्बाद हो रही है, जिसको लेकर ग्रामीणों का कहना है कि उन्हें अभी तक जमीन का मुआवजा भी नहीं मिल पाया, जिससे सभी को लगातार परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।
18 से लेके 19 से लेके 20 तक 21 तक हम बरोबर जिस समय एक्शन पंत जी थे PWD के, तो उनके पास कई पत्र लिखे, उनकी रिसीविंग हमारे पास है। उसके बाद उनका ट्रांसफ़र हुआ, तिलारा जी आए, उनको हमने पत्र दिए। जनता दरबार में DM साहब के पास हमने ये मामला रखा, विधायक जी के पास रखा। विधायक जी ने आज से 5 साल पूर्व कह दिया था कि हमारी सरकार बनेगी, मार्च के बाद डामरीकरण शुरू कर देंगे। अब यहाँ पर ऐसा है कि हमारी नाप लैंड भी कटी हुई है, रोड कटी हुई है, लेकिन बरसातों में हम परिवहन सुविधा से वंचित रहते हैं, क्योंकि जगह जगह गतेरे आ जाते हैं, गाड़ी चलने लायक रहती नहीं है। अभी देखिए आप किस हालत में यहाँ पर आए होंगे, आप स्वतः ही इसका संज्ञान ले सकते हैं। मोटर रोड का सबसे पहला प्रश्न है। और दूसरा, जिनकी ज़मीन कटी है उनका मुआवजा दिया जाए। जिनके अगल बगल मलुआ डाल रखा है, अनाप शनाप रोड काट करके खेतों में क्यारियों में मलुआ डाल दिया है, अब खेत बंजर पड़े हुए होंगे, उधर से आपने देखा होगा। भाई हम तो गरीब किसान हैं, इसी से हमारी आजीविका चलती है। अगर हमारी खेती बंजर पड़ गई तो हम क्या करेंगे।
बागेश्वर जिले में प्रेक्षक निर्वाचन व्यय गजेंद्र सिंह ने कंट्रोल रूम और MCMC का दौरा कर अधिकारियों को जरूरी जानकारियां दी और आने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर किसी भी तरह के पेड न्यूज और फेक न्यूज समेत प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में प्रसारित होने वाले विज्ञापनों पर पैनी नजर बनाए रखने के निर्देश दिए। साथ ही उन्होंने MCMC को किसी भी राजनीतिक दलों के प्रत्याशियों की ओर से किए जा रहे प्रचार के रिकॉर्ड्स रखने के आदेश दिए हैं।